Hello friends, good morning. स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन पढ़ाई में। फ्रेंड्स, आज है 26 मई और 26 मई से जितने भी current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हम लेकर आए हैं इस वीडियो में। अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि हम लोग इस वीडियो में current affairs के साथ साथ स्टैटिक जी के भी डिस्कस कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर इस वीडियो का आपको pdf चाहिए हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप pdf डाउनलोड कर सकते हैं। शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन है, किस देश ने ब्रिक्स खगोल विज्ञान कार्य समूह 2021 की सातवीं बैठक की मेजबानी की है? तो जो ब्रिक्स खगोल विज्ञान कार्य समूह 2021 की सातवीं बैठक की मेजबानी की है भारत ने की है। और फ्रेंड्स, इस बैठक में इंटेलिजेंस टेलीस्कोप का नेटवर्क और डेटा नेटवर्क का निर्माण, ब्रह्मांड में होने वाली क्षणिक खगोलीय घटनाओं का अध्ययन, बिग डेटा, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, बेहतर मल्टी वेवलेंथ टेलीस्कोप से संबंधित मुद्दों पर चर्चा हुई है। फ्रेंड्स, यहाँ बात की गई है ब्रिक्स की, तो ब्रिक्स के बारे में जान लेते हैं हम लोग। ब्रिक्स कोई अंतर्राष्ट्रीय सरकारी संगठन नहीं है, न ही यह किसी संधि के तहत स्थापित हुआ है। ब्रिक्स पांच देशों का समूह है और इससे पहले इसे ब्रिक के नाम से जाना जाता था, लेकिन दस दो हज़ार दस में दक्षिण अफ्रीका के शामिल होने पर ब्रिक्स नाम में बदल गया है। फ्रेंड्स, इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें तो इसकी स्थापना 2009 में हुई थी। इसका मुख्यालय चीन के शंघाई में स्थित है और ब्रिक्स के सदस्य देश बी से ब्राज़ील, आर से रूस, आई से भारत, इंडिया यानी सी से चाइना और एस से दक्षिण अफ्रीका। ब्रिक्स का पहला सम्मेलन कब हुआ था? तो ब्रिक्स का पहला सम्मेलन जून 2009 में रूस के येकातेरिनबर्ग में हुआ था। 2020 के ब्रिक्स सम्मेलन में सम्मेलन के बारहवें संस्करण की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो 2020 के ब्रिक्स सम्मेलन की बारहवें संस्करण की अध्यक्षता रूस ने की है। ब्रिक्स देशों की जनसंख्या दुनिया की आबादी के लगभग 40% है। ब्रिक्स देशों के बैंकों का क्या नाम है? तो ब्रिक्स देखो देश के बैंक, ब्रिक्स देशों के बैंक का नाम है न्यू डेवलपमेंट बैंक। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, इंडिया बायो डाइवर्सिटी अवार्ड 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो जो इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है साजी एन एम को। साजी एन एम को पालतू प्रजातियों के संरक्षण की व्यक्तिगत श्रेणी में इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड 2021 दिया गया है। साजी एन एम केरल के हैं और इन्हें केरल में ट्यूबर मैन भी कहा जाता है। साजी एन एम ने लगभग 200 ट्यूबर फसलों मसलन शकरकंद, चाइनीज आलू, कसावा आदि को संरक्षित किया है।
फ्रेंड्स, तो यहाँ बात की गई है अवार्ड की, तो हम लोग फ्रेंड्स अभी फ़िलहाल में दिए गए टॉप फाइव अवार्ड के बारे में जान लेते हैं। 2021 में Nuremberg international human rights award से किसे सम्मानित किया गया है? तो सैरा गुल सौतवे को सम्मानित किया गया है। आर्मी इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी द्वारा life time achievement award doctor Raman Gangakhedkar को सम्मानित किया गया है। Dada Saheb Phalke international film festival 2021 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दीपिका पादुकोण ने जीता है और Dada Saheb Phalke international film festival 2021 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड अक्षय कुमार ने जीता है। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन, विश्व थायराइड दिवस कब मनाया गया है? तो विश्व थायराइड दिवस हाल ही में 25 मई को मनाया गया है। और थायराइड एक प्रकार का एंडोक्राइन ग्रंथि है जो हार्मोन्स को बनाती है। थायराइड हार्मोन में कमी से हाइपोथायराइडिज्म, अचानक वजन बढ़ जाना होता है और थायराइड हार्मोन के बढ़ने से हाइपोथायराइडिज्म होता है। और पुरुषों की तुलना तुलना में महिलाएं इस बीमारी से अधिक ग्रसित होती हैं। इस दिवस का मुख्य उद्देश्य थायराइड के महत्व और थायराइड रोगों की रोकथाम और उपचार के बारे में लोगों को जागरूक करना है। विश्व थायराइड दिवस 2021 की थीम की अगर हम लोग बात करें, mother baby iodine, the importance of iodine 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 on the women and her baby. Friends, यहाँ बात की गई है थायराइड दिवस की। तो फ्रेंड्स, हम लोग पिछले महीने के इम्पोर्टेंट दिवस देख लेते हैं। विश्व विरासत दिवस हाल ही में 18 अप्रैल को मनाया गया है। विश्व आवास दिवस हाल ही में 16 अप्रैल को मनाया गया है। और विश्व हीमोफीलिया दिवस हाल ही में 17 अप्रैल को मनाया गया है। विश्व लीवर दिवस 19 अप्रैल को मनाया गया है। यूएन चीनी भाषा दिवस 20 अप्रैल को मनाया गया है। और विश्व रचनात्मक और नवाचार दिवस हाल ही में 21 अप्रैल को मनाया गया है। राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस 21 अप्रैल को मनाया गया है। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया गया है। और विश्व पुस्तक दिवस 23 अप्रैल को हाल ही में मनाया गया है। फ्रेंड्स, ये थे। और संयुक्त राष्ट्र अंग्रेजी भाषा दिवस और संयुक्त राष्ट्र स्पेनिश भाषा दिवस 23 अप्रैल को मनाया गया। ये थे पिछले महीने के इम्पोर्टेंट डेज। अगला क्वेश्चन है, एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो एशियाई चैंपियन मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 का आयोजन दुबई में किया गया है। और फ्रेंड्स, यहाँ बात की गई है यूएई यानी दुबई की, तो यूएई से जुड़े हम लोग इम्पोर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। यूएई का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड अरब अमीरात, संयुक्त अरब अमीरात जैसे हिंदी में कहा जाता है। यूएई एशिया महाद्वीप में स्थित है। यूएई की राजधानी अबू धाबी है। यूएई की करेंसी यूएई यूएई दिरहम है। और यूएई की राष्ट्रपति जो है शेख खलीफा बिन जायद अल नाहयान जी हैं। यूएई के शहर दुबई में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी का मुख्यालय है। और दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा, जिसकी ऊंचाई आठ सौ उनतीस पॉइंट आठ मीटर है। यह भी दुबई में स्थित है। कोयले से बिजली बनाने वाला पहला अरब देश यूएई बन गया है और आईपीएल 2020 का आयोजन यूएई देश में किया गया है। यूएई का सर्वोच्च नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ जायद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया है। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय को 2021 से 25 तक की अवधि के लिए बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन परिषद का सदस्य नियुक्त किया गया है? जो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन परिषद का सदस्य हेमंत बिस्वा शर्मा को नियुक्त किया गया है। वर्तमान में हेमंत बिस्वा शर्मा भारतीय बैडमिंटन संघ के अध्यक्ष और असम के मुख्यमंत्री भी हैं। फ्रेंड्स, यह बात की गई है डब्ल्यू बी डब्ल्यू एफ की, यानी कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, विश्व बैडमिंटन संघ की स्थापना। इसकी बात करें तो 1934 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कुआल कुआलाल कुआलालंपुर यानी मलेशिया के कुआलालंपुर में इसका मुख्यालय स्थित है और इसके अध्यक्ष पॉल एरिक हायर लार्सन जी हैं। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, वैश्विक जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी किस देश ने की है? तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी इटली ने की है। और कोरोना वायरस मामलों के प्रसार के बीच वैश्विक जी ट्वेंटी स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन की सह मेजबानी इटली के साथ यूरोपीय आयोग द्वारा की गई है और इस बैठक इस बैठक में कोरोना वायरस से संबंधित मुद्दों पर चर्चा की गई है। फ्रेंड्स, यहाँ बात की गई है जी ट्वेंटी की, तो जी ट्वेंटी से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। जी ट्वेंटी का मतलब group of twenty. G twenty उन्नीस देश और यूरोपीय संघ का समूह है। इसकी स्थापना 26 नवंबर 1999 को हुई थी। जी ट्वेंटी भारत का हिस्सा है और जी ट्वेंटी का पहला सम्मेलन कब हुआ था? तो चौदह पंद्रह नवंबर, चौदह से पंद्रह नवंबर के बीच चला था। 2008 में पहला सम्मेलन हुआ था। सत्रहवें जी ट्वेंटी शिखर जी ट्वेंटी सम्मेलन 2022 की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? इंडोनेशिया। अठारहवें जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? भारत। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ कौन बने हैं? तो जो innovation bank reserve bank innovation hub के मुख्य कार्यकारी अधिकारी बने हैं राजेश बंसल जी। और फ्रेंड्स, यहाँ बात की गई आरबीआई की, तो आरबीआई में मतलब भारत में जितने भी बैंक होते हैं उन्हें आरबीआई रेगुलेट करता है। आरबीआई का फुल फॉर्म होता है reserve bank of India. Reserve bank of India की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। और आरबीआई बैंक की स्थापना किस अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार 1 अप्रैल 1935 को हुई थी? तो भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के तहत। आरबीआई के मुख्यालय की अगर हम लोग बात करें, महाराष्ट्र के मुंबई में इसका मुख्यालय स्थित है और गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं। वर्तमान में आरबीआई के चार डिप्टी गवर्नर हैं, महेश कुमार जैन, माइकल पत्रा एवं एम राजेश्वर राव और टीबी रविशंकर।
बैंकों का बैंक आरबीआई को कहा जाता है और भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। भारतीय रिजर्व बैंक के पहले अंग्रेजी गवर्नर सर ओसबोर्न थे। भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख थे और भारतीय रिजर्व बैंक के प्रतीक चिन्हों में किसे चित्रित किया गया है? ताड़ का वृक्ष और रॉयल बंगाल टाइगर। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री की सलाह पर। शुरुआत में आरबीआई का केंद्रीय कार्यालय स्थापित किया गया था कोलकाता में। किस वर्ष आरबीआई का केंद्रीय कार्यालय स्थायी रूप से मुंबई में स्थानांतरित किया गया था? उन्नीस सौ सैंतीस में। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन, नेहरू तिब्बत और चीन पुस्तक लॉन्च हुई है, यह पुस्तक किसने लिखा है? तो ये जो नेहरू तिब्बत और चीन पुस्तक को लिखा है अवतार सिंह भसीन द्वारा। फ्रेंड्स, यह बात की गई है पुस्तक की, तो पक-, तो हम लोग फ्रेंड्स अभी हाल ही में लॉन्च हुई पुस्तकों के बारे में जान लेते हैं। A text book of urban planning and geography पुस्तक को समीर शर्मा ने लिखा है। The making of Aadhaar world's largest identity platform पुस्तक को रामसेवक शर्मा ने लिखा है। अवर हिंदू राष्ट्र पुस्तक को आकर पटेल ने लिखा है। The law of emergency powers competitive common law perspective इस पुस्तक को अभिषेक सिंघवी और खगेश गौतम ने लिखा है। India 2030 the rise of Rajasthan nation पुस्तक को गौतम चिकेराम चिकेरमाने ने लिखा है। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन, किस फुटबॉल क्लब ने football tournament La League La Liga twenty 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 one का खिताब जीता है? तो ला लीगा ट्वेंटी ट्वेंटी और ट्वेंटी वन का खिताब जो जीता है वो है एलेट Atletico Madrid. Friends, La Liga Spain की शीर्ष फुटबॉल लीग है। एटलेटिका एटलेटिको मैड्रिड ने 22 मई को रियल वैलाडोलिड वैलाडोलिड में रियल मैड्रिड को 2-1 से पराजित कर कर ला लीगा 2020-21 का खिताब जीता है। फ्रेंड्स, यहाँ बात की गई है फुटबॉल लीग की, तो विश्व में जितने भी फुटबॉल के खेल होते हैं उन्हें फीफा आयोजित फीफा रेगुलेट करता है। फेड फीफा का फुल फॉर्म होता है federation international of football association. इसकी स्थापना 21 मई 1904 को हुई थी। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में है और इसके अध्यक्ष जियानी इन्फेंटिनो जी हैं। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस कब मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस हाल ही में 25 मई को मनाया गया है और यह उन गुमशुदा बच्चों के लिए मनाया जाता है जो किसी तरह अपने घर पहुंच चुके हैं, उन लोगों को याद रखने के लिए जो अपराध के शिकार हुए हैं और उन लोगों को तलाश करने के लिए जो अभी लापता है। 25 मई को व्यापक रूप से मिसिंग चिल्ड्रंस डे रूप में मनाया जाता है। फ्रेंड्स, अब हम इन क्वेश्चनों को जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं। तो किस देश ने ब्रिक्स खगोल विज्ञान कार्य समूह 2021 की मेज़बानी की है? सातवीं बैठक की मेज़बानी की है तो ये भारत ने की है। और इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड 2021 से साजी एन एम जी को सम्मानित किया गया है। विश्व थायराइड दिवस हाल ही में 25 मई को मनाया गया है। एशिया मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये दुबई में एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 का आयोजन किया जाएगा। और किस भारतीय को 2021 से 25 तक की अवधि के लिए बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन परिषद का सदस्य नियुक्त किया गया है? हेमंत बिस्वा शर्मा को। अगला क्वेश्चन था, वैश्विक जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी किस देश ने की है? तो इटली ने की है। और रिजर्व बैंक इनोवेशन हब के मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? राजेश बंसल जी। नेहरू तिब्बत और चीन पुस्तक को लॉन्च किया है। पुस्तक किसने लिखी है? अवतार सिंह भसीन द्वारा लिखी गई है। और फुटबॉल क्लब ने टूर्नामेंट फुटबॉल टूर्नामेंट ला लीगा 2021 का खिताब जीता है। तो एटलेटिको मैड्रिड द्वारा Atletico Madrid football cricket club ने फुटबॉल टूर्नामेंट ला लीगा 2020-21 का खिताब जीता है। अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस हाल ही में कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस हाल ही में 25 मई को मनाया गया। तो फ्रेंड्स, ये थे आज के हमारे क्वेश्चन। कैसी लगी हमारी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।